जय हिंद। इस वीडियो में बात करने वाले हम लोग Urja global कंपनी के बारे में। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के क्षेत्र में काम करने वाली एक शानदार कंपनी है। काफ़ी दिनों से इस कंपनी के बारे में कोई चर्चा नहीं हुई, तो आज इसके बारे में हम लोग विस्तार से बात करेंगे। और चूँकि इस कंपनी के क्वार्टर टू के रिजल्ट भी आए हैं, रिजल्ट कैसे आए हैं इसके ऊपर तो बात होगी, साथ में अब इस कंपनी में आगे करना क्या है, इस कंपनी का फ्यूचर क्या होने वाला है, उसके बारे में भी विस्तार से हम लोग जानेंगे। देखिए, जैसे मैंने बताया, रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में कंपनी काम करती है, यानी कि ये मैन्युफैक्चरर और डेवलपमेंट करती है सोलर पैनल का, सोलर स्ट्रीट लाइट का और साथ में सोलर पावर पैक का, यानी कि ऐसी एनर्जी जो दोबारा प्रयोग किया जा सके, इस तरह के क्षेत्र में काम करती है और उस तरह की चीज़ें कंपनी बनाती है। और रिन्यूएबल एनर्जी के अलावा यह कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल के सेक्टर में भी काम करती है। इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं बनाती है, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने में जिन जिन चीज़ों का प्रयोग होता है, जैसे बैटरी वैटरी, उस तरह की चीज़ें यह कंपनी बनाती है ताकि इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने वाली जो कंपनी है उनको सहूलियत हो सके। तो एक प्रकार से देखें तो इलेक्ट्रिक व्हीकल के सेक्टर में भी कंपनी अपना रुतबा बना रही है। इस कंपनी का मार्केट कैप आप देखेंगे तो छः सौ चौवन करोड़ रुपए के आसपास है, यानी कि एक Penny Stocks नहीं है, ये एक mid cap sorry small cap company है। शेयर प्राइस अलग बात है कि काफ़ी कम है, दस रुपये पंचानवे पैसा के आसपास कंपनी का शेयर प्राइस है। हालांकि इसी साल जनवरी के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस चौंतीस रुपये के आसपास भी गया था, लेकिन वहाँ से डाउन होकर अभी कम हो, हो के आके ये ग्यारह रुपये के आसपास तक आ गया है। फ्राइडे के दिन, यानी कि जब लास्ट जो ट्रेडिंग सेशन था उस दिन देखेंगे तो इसके शेयर प्राइस में जीरो दशमलव पाँच जीरो परसेंट की गिरावट देखने को मिली, क्योंकि अभी स्टॉक रेंज बाउंड में घूम रहा है। पिछले एक सप्ताह में देखेंगे तो लगभग पाँच परसेंट और एक माह में लगभग ग्यारह परसेंट ये स्टॉक टूट चुका है। और अगर छः माह की बात करें तो लगभग अड़तीस परसेंट के आसपास से स्टॉक टूट चुका है, क्योंकि जैसे मैंने यहाँ बताया रेंज बाउंड यानी कि कंसोलिडेशन रेंज में अभी स्टॉक घूम रहा है और जब कोई स्टॉक कंसोलिडेशन रेंज में होता है तो उसे मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता है। अब समझिए आगे क्या हो सकता है। आगे इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है दस रुपये सत्तर पैसा है, यानी कि अभी जहाँ इसका शेयर प्राइस है दस रुपये पंचानवे पैसा, अगर और नीचे आता है और इसके भी नीचे आ जाता है तब काफ़ी दिक्कत होने वाला है, क्योंकि इसके बाद जो अगला सपोर्ट है दस रुपये पच्चीस पैसा है और अगर इसके नीचे प्राइस आता है तो इसको भी आसानी से ब्रेक कर देगा। हालांकि यहाँ तक आने की चांसेस भी कम है क्योंकि रिजल्ट अच्छे आए हैं, तो उम्मीद है कि इसमें तेज़ी आएगी। और अगर इसका रेजिस्टेंस लेवल देखें तो रेजिस्टेंस लेवल है तेरह रुपये पच्चीस पैसा, यानी कि यदि इस कंपनी का शेयर प्राइस तेरह रुपये पच्चीस पैसा के ऊपर निकलता है तब इस कंपनी में अस्थायी तेज़ी देखने को मिल सकती है। अब यदि बात करें बुक वैल्यू की तो बुक वैल्यू है इसका तकरीबन साढ़े तीन रुपये के आसपास। सामान्यतः जो छोटी कंपनियां होती हैं या जो Penny Stocks के टाइप की कंपनियां होती हैं उनका बुक वैल्यू इतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन इसका बुक वैल्यू ज़्यादा है, यह अच्छी बात है। और इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी का जो आर ओ ई है और आर ओ सी ई है वह दोनों निगेटिव में नहीं है। ये ये अलग बात है कि कम है, जीरो पॉइंट चार छः परसेंट के आसपास है और ये एक परसेंट के आसपास है, कम है लेकिन निगेटिव में नहीं है, यह भी अच्छी बात है।
अभी इस कंपनी का पीई रेशियो काफ़ी हाई है, लगभग ग्यारह सौ तिरसठ के आसपास है, यानी कि यहाँ पर इतने हाई वैल्यूएशन पी रेशियो जब इस कंपनी का है तो यहाँ पर अभी बाई करने से आपको बचना है। जो नए लोग हैं उनको अभी इस स्टॉक में बाई नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं क्वार्टर टू के रिजल्ट की, यानी कि सितंबर क्वार्टर के जो इस कंपनी के नतीजे आए हैं उसके बारे में। देखिए, कंपनी का जो रेवेन्यू है पिछले क्वार्टर में हुआ था दस करोड़ सैंतालीस लाख रुपया, जो इस क्वार्टर में यानी क्वार्टर टू में कम हो गया है, कम होकर नौ करोड़ सैंतीस लाख रुपया रह गया है, यानी कि रेवेन्यू में गिरावट आया है। अब खर्चे की बात करें तो पिछले क्वार्टर में इसका खर्चा हुआ था दस करोड़ तैंतीस लाख रुपया, इस क्वार्टर में कम हुआ है खर्चा आठ करोड़ चालीस लाख ही हुआ है। स्वाभाविक सी बात है, जब कंपनी का आमदनी कम हुआ है तो खर्चा भी कम होगा, और ये सही भी है क्योंकि जब आमदनी ज़्यादा नहीं हो तो खर्चा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर प्रॉफिट की बात करें तो देखिए, पिछले क्वार्टर में कंपनी को सिर्फ बाईस लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन इस क्वार्टर में देखेंगे तो एक करोड़ पाँच लाख रुपए का कंपनी को शानदार प्रॉफिट हुआ है। आपके मन में सवाल आ सकता है कि जब कंपनी को रेवेन्यू नहीं हुआ है, कंपनी की इनकम नहीं हुई है, तो कंपनी का प्रॉफिट कैसे बढ़ गया? देखिए, कंपनी ने अपने खर्चे कम किए हैं और थोड़े बहुत अदर इनकम जो हुई है कंपनी को, उससे कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। अदर इनकम से और कंपनी का जो कि खर्चा अपने इनकम से कम किया है, इसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है, नहीं तो ये प्रॉफिट भी कम हुआ रहता। तो ये अच्छी बात है, कंपनी का प्रॉफिट ओवरऑल बढ़ा है, अर्निंग पर शेयर भी मजबूत हुआ है पिछले क्वार्टर के मुकाबले। तो ओवरऑल अगर देखें तो कह सकते हैं कि रिजल्ट कंपेरेटिवली कह सकते हैं कि अच्छा ही हुआ है, अच्छा आया है। देखिए, अच्छी बात कुछ ये भी है इस कंपनी के बारे में कि कंपनी के कर्जे भी लगातार कम होते हुए नजर आ रहे हैं। अभी वर्तमान में इसके पास सिर्फ तीन करोड़ बहत्तर लाख रुपए का कर्ज है, जो कि इसके मार्केट के लिहाज से काफ़ी कम है और हर एक साल सालाना स्तर पर देखें तो कंपनी अपने कर्जे को कम करते हुए नजर आ रही है और जो कंपनी के पास कैश पैसा होता है रिजर्व, वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, बढ़कर अभी एक सौ अठारह करोड़ के आसपास हुआ है। तो कहीं ना कहीं ये जब चाहे अपने कर्जे को आसानी से चुका सकती है। एक अच्छी चीज़ इस कंपनी के बारे में यह भी है कि प्रमोटर्स 2019 से लगातार इसमें बने हुए हैं, अपनी हिस्सेदारी प्रमोटर्स ने कम नहीं किया है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अभी इकतीस पॉइंट नौ सात के आसपास है, ये कहीं ना कहीं बढ़ा ही है, कम नहीं हुआ है। यानी कि प्रमोटर्स को इस कंपनी पर भरोसा है, जो कंपनी के प्रमोटर्स हैं, और शेयर होल्डर्स को भी भरोसा है और मुझे भी भरोसा है कि जिस क्षेत्र में कंपनी काम करती है उसमें अव्वल बनेगी और इस क्षेत्र में जो कंपनी काम करे इसका डिमांड आने वाले समय में रहेगा। तो यदि आपका इन्वेस्टमेंट इस कंपनी में है और आप ऊपरी लेवल बाई करके फंसे हुए हैं तो निकलने का कोई मतलब नहीं है, आप समय दीजिए, आने वाले समय में कंपनी आपको निराश नहीं करेगी। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी आपको समझ में आया होगा। मन में कोई भी सवाल या कन्फ्यूजन comment में जरूर पूछिए। और यदि आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है, आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो भारत के नंबर वन प्लेटफॉर्म Angel One के साथ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, जिसमें डीमेट अकाउंट ओपन करने कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।